नमस्कार, भारत के पहले digital mobile news channel Metro TV में आपका स्वागत है। मैं हूं अनामिका। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं आज की हेडलाइन से। प्रधानमंत्री मोदी सांसदों के वेतन को दोगुना करने की सिफारिश में सहमत नहीं। वेतन वृद्धि प्रक्रिया को अन्य सार्वजनिक पदों के अनुसार करने का दिया सुझाव। अगस्ता वेस्टलैंड डील में अपना नाम उछाले जाने पर राहुल गांधी ने जताई खुशी, कहा मुझे हमेशा बनाया जाता है निशाना। दिल्ली में डीजल कैब चालकों के समर्थन में आगे आई केजरीवाल सरकार। सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर करके कानून व्यवस्था का दिया हवाला। कल होगी मामले की सुनवाई। Sachin Tendulkar होंगे रियो ओलंपिक के भारतीय ब्रांड एम्बेसडर। आईओए के प्रस्ताव को स्वीकारा, कहा ओलंपिक के प्रमोशन के लिए कुछ भी करने को तैयार। और क्रिकेटर विराट कोहली को मिल सकता है राजीव गांधी खेल रत्न सम्मान। खेल के क्षेत्र के सर्वोच्च सम्मान के लिए बीसीसीआई ने खेल मंत्रालय को की सिफारिश। सांसदों में वेतन में सौ फीसदी वृद्धि की सिफारिश पर प्रधानमंत्री कार्यालय की अनुमति का इंतजार हो सकता है, लेकिन सरकारी सूत्रों के अनुसार पीएम नरेंद्र मोदी सांसदों का स्वयं अपने वेतन भत्तों के बढ़ाने का निर्णय लेने के पक्ष में नहीं है। सूत्रों ने कहा कि वर्तमान सिफारिश पर पीएम मोदी के मत के बारे में जानकारी नहीं है, लेकिन पीएम सांसदों के वेतन बढ़ोतरी के मामले में अन्य सार्वजनिक पदों पर रहने वाले लोगों के वेतन भत्ते में बढ़ोतरी के लिए अपनाए जाने वाली व्यवस्था का समर्थन करते हैं। संसदीय समिति की सिफारिश पर वित्त मंत्री अरुण जेटली की मुहर लग गई है और उसके बाद उसे गुरुवार शाम पीएमओ को भेज दिया गया है। अगस्ता वेस्टलैंड मामले में नाम उछाले जाने पर कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने पलटवार किया है। उन्होंने अपने विरोधियों को निशाने पर लेते हुए कहा कि उन पर हमेशा आरोप लगते रहे हैं और वो इससे खुश हैं। बीजेपी सांसद किरीट सोमैया ने सोमवार को राहुल गांधी और उनके करीबी कनिष्क सिंह पर अगस्ता वेस्टलैंड डील के बिचौलिए हश्के से संबंध होने का आरोप लगाया था। अगस्ता वेस्टलैंड डील में फंसे बिचौलिए गाइडो हश्के का नाम कॉमनवेल्थ घोटाले में भी आया था। साल 2009 में हश्के एमआर एमजीएफ कंपनी का डायरेक्टर था, जिसे कनिष्क के रिश्तेदार प्रमोट करते हैं। किरीट सोमैया ने सीबीआई और प्रवर्तन निदेशालय से कनिष्क सिंह के लिंक की जांच करने की मांग की है। दिल्ली एनसीआर में डीजल कैब पर प्रतिबंध लगाने के फैसले पर एक बार दिल्ली सरकार ने एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। सरकार ने अर्जी में कोर्ट से लॉ एंड ऑर्डर का हवाला दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए दिल्ली एनसीआर में डीजल टैक्सियों पर प्रतिबंध लगा दिया था। ये फैसला इकतीस मार्च से लागू होना था, हालांकि बाद में तीस अप्रैल तक की छूट दे दी गई। एक मई से दिल्ली एनसीआर में सुप्रीम कोर्ट का फैसला लागू हुआ तो टैक्सी ड्राइवरों ने विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया और कई जगहों पर मुख्य सड़कें जाम कर दी, जिससे लोगों को काफी परेशानी झेलनी पड़ी। सुप्रीम कोर्ट में इस मामले में कल सुनवाई होगी।
अपने बयानों से अक्सर चर्चा में रहने वाले उत्तर प्रदेश के राज्यपाल राम नाईक ने बॉलीवुड अभिनेता गोविंदा पर बड़ा आरोप लगाया है। उन्होंने दावा किया है कि गोविंदा ने 2004 के लोकसभा चुनावों में मुंबई नॉर्थ से उन्हें हराने के लिए अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम और बिल्डर हितेन ठाकुर की मदद ली थी। उन्होंने ये दावा अपनी किताब चेरवेती चेरवेती में किया है। ये किताब 25 अप्रैल को मुंबई में रिलीज हुई है। उन्होंने लिखा कि गोविंदा की दाऊद और हितेन ठाकुर से दोस्ती थी। उन्होंने वोटरों को डराया। मनमानी फीस बढ़ोतरी के दोषी पाए गए दिल्ली के निजी स्कूलों को लगभग 300 करोड़ रुपए अभिभावकों को वापस करने होंगे। इस मामले पर बनी कमेटी अब तक एक हजार बानवे स्कूलों के खातों की जांच कर चुकी है। इनमें से अब तक 535 स्कूलों में मनमाना फीस बढ़ाने का दोषी पाया गया है। हाईकोर्ट ने पिछले साल ही दिल्ली सरकार को आदेश जारी कर कमेटी की सिफारिशों के अनुरूप स्कूलों से अभिभावकों का पैसा वापस दिलाने का आदेश दिया था। इसके बाद शिक्षा निदेशालय ने पिछले साल अक्टूबर में चार सौ बहत्तर निजी स्कूलों को नोटिस जारी कर अभिभावकों से वसूली गई बढ़ी हुई फीस वापस करने का निर्देश दिया था। इसके बाद शिक्षा निदेशालय ने पिछले साल अक्टूबर में चार सौ बहत्तर निजी स्कूलों को नोटिस जारी कर अभिभावकों से वसूली गई बढ़ी हुई फीस वापस करने का निर्देश दिया था। हेलीकॉप्टर घूसकांड मामले में सीबीआई आज दोबारा पूर्व वायुसेना प्रमुख एसपी त्यागी से पूछताछ कर रही है। उन पर अपने रिश्तेदारों के जरिए घूस लेने का आरोप है। उन्होंने अपने रिटायरमेंट के बाद दो बार इटली की यात्रा की थी, जिस पर सीबीआई को संदेह है। त्यागी ने इटली के तीन शहरों की यात्राएं की। सीबीआई ये जानने का प्रयास कर रही है कि क्या ये यात्राएं हेलीकॉप्टर डील से संबंधित थी। इससे पहले सीबीआई ने कल भी त्यागी से 10 घंटे तक पूछताछ की थी। सीबीआई से पूछताछ के बाद त्यागी को ईडी के सवालों के जवाब भी देने पड़ सकते हैं। इसके लिए ईडी ने त्यागी को आज एक समन भेजा है। पेरम्बूर इलाके में एक 30 वर्षीय दलित महिला के साथ उसके घर में कथित तौर पर बलात्कार करने और उसकी निर्दयतापूर्वक हत्या करने की घटना के बाद सीपीएम ने आज इस मामले में राज्य सरकार पर निष्क्रियता का आरोप लगाया है। सीपीएम ने 28 अप्रैल को हुई इस घटना के दोषियों को नहीं पकड़ने के लिए कांग्रेस की अगुवाई वाली यूडीएफ सरकार पर निष्क्रियता का आरोप लगाया। केरल में जल्द ही चुनाव होने वाले हैं, जबकि राज्य के गृह मंत्री रमेश चेन्निथला ने आरोपों को नकारते हुए कहा कि मामले की जांच की जा रही है। उन्होंने दोषियों के खिलाफ मामला दर्ज कराने का आश्वासन दिया है। उत्तराखंड के बाद अब हिमाचल के जंगलों तक फैली आग को लेकर नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल काफी नाराज है। एनजीटी ने इसके लिए उत्तराखंड और हिमाचल सरकार को कारण बताओ नोटिस जारी किया है। एनजीटी ने दोनों राज्यों की सरकारों से इस बारे में अगले मंगलवार तक जवाब देने को कहा है। एनजीटी ने पूछा है कि दोनों राज्यों की सरकारें बताएं कि उनके पास ऐसी घटनाओं से बचाव और रोकथाम के लिए क्या योजना थी। इसके अलावा ये भी बताएं कि आग रोकने के क्या कदम उठाए गए थे। एनजीटी ने गंभीरता से कहा है कि अगर मंगलवार तक इस संबंध में जवाब नहीं दिया तो दोनों राज्यों के मुख्य सचिव को एनजीटी के सामने पेश होना होगा।
16 साल पहले हिमालय में हिमस्खलन की चपेट में आकर जान गंवाने वाले महान पर्वतारोही एलेक्स लो और उनके कैमरामैन डेविड ब्रिजेज के शव मिल गए हैं। पिछले हफ्ते दो पर्वतारोहियों डेविड गोएटलर और उएली स्टेक को दोनों के शव बर्फ में दबे मिले। लो की याद में उनकी पत्नी और दोस्त द्वारा बनाए गए फाउंडेशन ने इस जानकारी को साझा किया। अक्टूबर 1999 में तिब्बत के शिशपांगमा पर्वत श्रेणी पर चढ़ाई करते वक्त इन दोनों की मौत हो गई थी, लेकिन उनके तीसरे साथी कनॉड एंकर बच गए थे। कनॉड ने बाद में एलेक्स की पत्नी से शादी कर उनके तीनों बच्चों को भी अपना लिया। ये दोनों तभी से नेपाल में ही रहकर स्थानीय मजदूरों को पहाड़ पर चढ़ाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं। उन्होंने एलेक्स की याद में ही यहाँ एक सेंटर खोला है। वैज्ञानिकों की एक इंटरनेशनल टीम ने तीन वैसे ग्रहों की खोज की है जहां पृथ्वी की ही तरह जीवन हो सकता है। टीम ने कल इस बात की जानकारी दी और कहा कि ये ग्रह हमारे सौरमंडल से बाहर है। वैज्ञानिकों के मुताबिक इन तीनों ग्रहों के पृथ्वी से दूरी करीब उनचालीस प्रकाश वर्ष है। उनकी माने तो आकार और तापमान में इनकी पृथ्वी और शुक्र के साथ तुलना की जा सकती है। इस खोज का विवरण देते हुए खगोलीय मामलों के वैज्ञानिक ने कहा कि ये पहला मौका है जब हमारे सौर मंडल से परे जीवन संबंधी रासायनिक चिन्ह मिले हैं। सबसे अहम बात यह है कि ये तीनों ग्रह आकार में पृथ्वी की तरह है। यहाँ अनुमानित जीवन है और ये पृथ्वी से इतनी करीब है कि मौजूदा तकनीक की मदद से यहाँ के वातावरण का अध्ययन किया जा सकता है। उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन संबंधी याचिका पर सुनवाई सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार तक स्थगित कर दी है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि केंद्र को फ्लोर टेस्ट के बारे में सोचना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने रामेश्वर जजमेंट का हवाला देते हुए कहा कि क्यों ना फ्लोर टेस्ट हमारी निगरानी में कराया जाए। सुप्रीम कोर्ट क्या फैसला करता है, इस पर भाजपा कांग्रेस ही नहीं पूरे प्रदेश की नजरें टिकी हैं। सुप्रीम कोर्ट ने 29 अप्रैल को विधानसभा में होने वाले शक्ति परीक्षण पर रोक लगा दी थी। साथ ही केंद्र में राष्ट्रपति शासन लगाने का आधार बताने के लिए कहा था। इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र से सात सवाल पूछे थे। साथ ही ये भी कहा था कि कोर्ट इस मामले को संविधान पीठ को नहीं सौंपेगा और 14 मई से होने वाली गर्मियों की छुट्टियों से पहले ही इस मामले में अपना फैसला सुना देंगे। पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई ने पठानकोट हमले के लिए आतंकियों को ट्रेनिंग देने में इस्तेमाल की गई सामग्री और कैंप को दूसरी जगह शिफ्ट करने का आदेश दिया है। सरकार से जुड़े सूत्रों ने इस बात की जानकारी दी है। भारतीय खुफिया एजेंसियों को सुराग मिला है कि पाकिस्तान में स्थित फोर्ट मौजगढ़ को आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद के विशेष अभियानों में आतंकियों को ट्रेनिंग देने के लिए किया जाता है। खुफिया रिपोर्ट के मुताबिक पठानकोट हमले के बाद जैश ए मोहम्मद की यूनिट को वहां से हटाकर बहावलपुर में शिफ्ट कर दिया गया है। हालांकि वो अपने हथियार साथ नहीं ले गए।
आतंकी संगठन आईएस के आतंकी सिद्धार्थ धर ने कई लड़कियों को यौन गुलाम बना रखा है। नए जेहादी जॉन नाम से कुख्यात ये आतंकी लड़कियों को प्रताड़ित भी करता है। आईएस के चुंगल से भागे की यजीदी लड़की निहाद बराकत ने ये खौफनाक खुलासा किया है। इस नाबालिग लड़की का कहना है कि सिद्धार्थ ने उसे भी गुलाम बना रखा था। सिद्धार्थ का परिवार मूल रूप से भारत का रहने वाला है। निहाद के मुताबिक सिद्धार्थ मौसूल का वरिष्ठ कमांडर बन गया है। काफी समय से वो लड़कियों का अपहरण कर उन्हें यौन गुलाम बना रहा है। वीवीआईपी हेलीकॉप्टर डील में रिश्वतखोरी के आरोप में घिरे इटालियन कंपनी अगस्ता वेस्टलैंड के भारत में टाटा सन्स के साथ जॉइंट वेंचर में एफडीआई बढ़ाने संबंधी प्रस्ताव पर विदेशी निवेश संवर्धन बोर्ड ने फैसला टाल दिया है। अगस्ता वेस्टलैंड और टाटा सन्स का जॉइंट वेंचर इंडियन रोटोक्राफ्ट है। दोनों कंपनियों के बीच एफडीआई के प्रस्ताव को टालने के पीछे कोई वजह नहीं बताई गई है। एफआईपीबी की बैठक 8 अप्रैल को हुई थी। ये बैठक वीवीआईपी चॉपर डील मामले में इटली की एक अदालत का फैसला आने के ठीक एक दिन बाद हुई थी। वहीं इस फैसले से पहले ही टाटा ने साफ किया था कि इंडियन रोटोक्राफ्ट का अगस्ता वेस्टलैंड डील से कोई लेना देना नहीं है। अमेरिका ने सांसदों की आपत्ति के बाद पाकिस्तान को एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमानों को खुद से ही खरीदने की बात कही है। अमेरिका के विदेश विभाग के प्रवक्ता ने जानकारी देते हुए कहा कि सांसदों के विरोध का ये मतलब है कि अब अमेरिका के विदेशी सैन्य विभाग के बजट का इस्तेमाल लड़ाकू विमानों को खरीदने में नहीं किया जा सकता है। सांसदों की आपत्ति के बाद हमने पाकिस्तान को स्पष्ट कह दिया है कि वो विमानों की खरीद खुद से ही करे। पाकिस्तान को एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमान बेचे जाने के फैसले पर शीर्ष अमेरिकी सांसदों ने आपत्ति जताई थी। खेल क्षेत्र के सर्वोच्च सम्मान यानी राजीव गांधी खेल रत्न के लिए इस बार भारतीय स्टार बल्लेबाज टेस्ट कप्तान विराट कोहली के नाम की सिफारिश की गई है। अगर कोहली को ये पुरस्कार दिया जाता है तो इसे पाने वाले वो सचिन और धोनी के बाद तीसरे क्रिकेटर होंगे। बीसीसीआई ने विराट का नाम राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए और अर्जुन पुरस्कार के लिए अजिंक्य रहाणे के नाम की सिफारिश की है। ये सुझाव बीसीसीआई की ओर से खेल मंत्रालय को भेज दिए गए हैं। खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की पल पल की खबरें हम आप तक पहुंचाएंगे एक नए अंदाज में आपके मोबाइल फोन के माध्यम से। तो आप जुड़े रहिए मेट्रो टीवी से। तब तक के लिए नमस्कार।